Welcome to GATI GROUP OF CLASSES और मेरा नाम है मोहित गोयल। आज की इस वीडियो में हम Exercise 1.2 का क्वेश्चन नंबर 7 डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो फ्रेंड्स Exercise 1.2 का 7 क्वेश्चन, इसमें क्या बोला गया है कि there is a circular path around a sports field. एक सर्कुलर पाथ है, सर्कुलर पाथ है। इस सर्कुलर पाथ में एक सोनिया है। सोनिया 18 मिनट्स में अपना राउंड कंप्लीट करती है। Sonia takes 18 minutes to drive one round, 18 minutes में। और दूसरा पर्सन है Ravi, while Ravi takes 12 minutes for the same. Ravi 12 minutes में अपना एक राउंड कंप्लीट करता है। और कंडीशन क्या दी है, कहते अगर दोनों suppose they both start at the same point, अगर दोनों सेम पॉइंट से चलना स्टार्ट करते हैं तो वो दोबारा सेम पॉइंट पे कितनी देर बाद मीट करेंगे। सोनिया 18 मिनट्स में कंप्लीट करती है एक राउंड, रवि 12 मिनट में एक राउंड कंप्लीट करता है। तो अगर दोनों सेम पॉइंट से चलना स्टार्ट करते हैं तो, तो फर्स्ट टाइम वो अपने स्टार्टिंग पॉइंट पे कितनी देर बाद मीट करेंगे दोनों। ठीक है, तो फ्रेंड्स इसकी एक ट्रिक बता रहा हूं, 100% काम करेगी ये, चाहे, चाहे क्वेश्चन किसी भी तरह का डाल दें सर्कुलर की फॉर्म में, वैल्यू चेंज कर दें, 2 की जगह 3% डाल दें, जितने मर्जी परसेंट डाल दें। अगर क्वेश्चन में ये लिखा हुआ है ना कि सर्कुलर पाथ में ट्रेवल कर रहे हैं, वो दोनों स्टार्टिंग पॉइंट पे कब मीट करेंगे, अगर इस तरह का क्वेश्चन है सर्कुलर पाथ वाला, तो हमेशा हमेशा उस क्वेश्चन में हमने एलसीएम फाइंड करना है, क्योंकि एलसीएम ही एक ऐसी चीज है जो आपको सेम पॉइंट पे कब मिलेंगे, कितनी देर बाद मिलेंगे, वो वैल्यू बता सके। ठीक है, इसको याद रखना है फ्रेंड, सर्कुलर पाथ वाले क्वेश्चन में हमेशा आपने एलसीएम फाइंड करना है। ये ट्रिक है इसको करने की। एनटीएसई के क्वेश्चंस हैं ये सारे, एनटीएसई में बहुत आते हैं ये क्वेश्चन, उसमें मैं करवाता होता हूँ ये। ठीक है, तो इसको लिखेंगे कैसे, time taken by Sonia to drive one round is equal to 18 minutes लिखा हुआ है इसमें। Time taken by Ravi to drive one round 12 minutes, Ravi 12 minutes लेता है। तो दोनों कब मीट करेंगे, दोनों कब मीट करेंगे, क्या चीज बताएगी हमें, क्या फाइंड करना होगा इन दोनों का, एलसीएम। ठीक है, तो इन दोनों का एलसीएम, एलसीएम फाइंड करने के बहुत सारे तरीके हैं। एक प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड है, एक ये वाला मेथड है, जैसे मर्जी कर लो आप, है ना। तो 18 और 12 का एलसीएम फाइंड करते हैं हम। चलो बाय प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं। 18 के फैक्टर्स क्या होंगे, 2 into three raised power two. 12 के क्या होंगे, 2 raised power two into three. LCM में हम क्या करते हैं, सारे फैक्टर्स लिखते हैं। कौन कौन से फैक्टर्स हैं, 2 इंटू थ्री। नाम एलसीएम है, लीस्ट पावर हाईएस्ट लिखते हैं। 2 की हाईएस्ट पावर कौन सी है, 2। 3 की हाईएस्ट पावर कौन सी है, 2। तो 3 इंटू टू नाइन, थ्री इंटू थ्री का स्क्वायर नाइन, टू का स्क्वायर फोर, नाइन इंटू फोर thirty six. इसका मतलब वो दोनों 36 मिनट बाद मीट करेंगे। लिखेंगे कैसे, therefore they meet after Thirty six minutes. ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया। Thank you guys. तो गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हर वीडियो के लेटेस्ट अपडेट आपको टाइम टू टाइम पहुंचते रहें। Thank you guys.